तो गाइज आपने किसी माइनर के लिए एक Pan Card Apply करते हुए एक बात पे गौर किया होगा कि वहां पे आपको एक प्रॉब्लम आती है। वो प्रॉब्लम क्या होता है गाइज कि जनरली जब आप किसी पैन कार्ड के लिए अप्लाई करते हो तो वहां पे आपको अपने डॉक्यूमेंट्स को सबमिट करने के तीन ऑप्शंस मिलते हैं, जिसमें पहला ऑप्शन तो होता है गाइज जिसमें लिखा हुआ होता है submit digitally through e-KYC and e-sign. दूसरा ऑप्शन जो होता है गाइज उसमें आपको लिखा हुआ मिल जाएगा submit scanned image through e-sign. और जो तीसरा और लास्ट ऑप्शन होता है गाइज उसमें आपको लिखा हुआ मिल जाएगा Forward Application Documents फिजिकली। तो ये तीन ऑप्शंस जनरली आपको मिलते हैं गाइज अपने डॉक्यूमेंट्स को सबमिट करने के लिए। लेकिन जब भी आप किसी माइनर के लिए एक पैन कार्ड को अप्लाई करते हो तो आपने एक बात नोटिस किया होगा कि पहले जो दो ऑप्शंस हैं वो आपको नहीं मिलते हैं, आपको सिर्फ एक ही ऑप्शन वहां पर मिलेगा, Forward Application Documents फिजिकली करके। तो ये प्रॉब्लम क्यों आता है गाइज, इसका सॉल्यूशन क्या है और किसी माइनर का पैन कार्ड गाइज हम लोग कंप्लीटली ऑनलाइन तरीके से बनवा सकते हैं कि नहीं बनवा सकते हैं, आज की इस वीडियो में गाइज हम लोग इसी के ऊपर बात करने वाले हैं। इन सभी सवालों के जवाब आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे गाइज। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाइज अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लो और साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन करके ऑल पे सेट कर दो ताकि आने वाली मेरे हर एक वीडियो के नोटिफिकेशन भी आपको मिलती रहे। मैं इस चैनल पर गाइज इसी टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लेकर आता रहता हूँ। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस जब कभी भी आप किसी पैन कार्ड के लिए अप्लाई करते हो और वो पैन कार्ड किसी 18 प्लस वालों के लिए है, तब तो वहां पे आपको कोई दिक्कत नहीं आती है, आप आसानी से पैन कार्ड ऑनलाइन तरीके से अप्लाई कर देते हो और आपका पैन कार्ड जो है वो बन भी जाता है। लेकिन जब आप किसी माइनर के लिए Pan Card Apply करते हो गाइस तो वहां पे आपको दिक्कत आना शुरू हो जाती है। आपको वहां पे डॉक्यूमेंट सबमिट करने के पहले जो दो ऑप्शन है वो नहीं मिलते हैं, आपको सिर्फ एक ही ऑप्शन मिलता है जिसमें आपको बोला जाता है कि आपको सभी डॉक्यूमेंट्स जो है वो फिजिकली फॉरवर्ड करने पड़ेंगे ऑफिस में। तो बस यहाँ से आप परेशान होना शुरू हो जाते हो गाइज। आपको लगता है कि आप यहाँ पे कोई गलती कर रहे हो और या फिर आपसे कुछ छूट रहा है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ये नॉर्मल है गाइज। अगर आप किसी माइनर के लिए पैन कार्ड बनाना चाहते हो गाइज तो माइनर का पैन कार्ड डायरेक्ट नहीं बनता है गाइज। उसके लिए आपको क्या करना होगा कि या तो उनके पेरेंट्स या फिर उनके जो भी गार्जियन होंगे उनका डॉक्यूमेंट्स भी आपको साथ में सबमिट करना पड़ेगा और तब जाके उनका पैन कार्ड जो है वो बनता है। तो इसका प्रोसेस क्या है गाइज और ये कंप्लीटली ऑनलाइन हो सकता है कि नहीं हो सकता है, चलिए अब ये भी जान लेते हैं। तो गाइस सबसे पहला सवाल तो ये हम लोग क्लियर कर लेते हैं कि क्या माइनर का जो पैन कार्ड है वो हम लोग कंप्लीटली ऑनलाइन तरीके से बना सकते हैं या नहीं। तो मैं कहूंगा गाइज नहीं, इसमें आप लोग कंप्लीटली ऑनलाइन तरीके से अब नहीं बना सकते हो या फिर कह सकते हो कि बना भी सकते हो। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, आइए इसको समझते हैं। तो गाइस किसी माइनर का पैन कार्ड बनाने के लिए आपको सबसे पहले तो वेबसाइट के ऊपर आ जाना होता है। वेबसाइट के ऊपर आने के बाद आपको फॉर्म फिल करना होता है। तो जैसा कि आप भी जानते होंगे गाइस कि फॉर्म फिल करने से पहले स्टार्टिंग में ही हमें ये बताना होता है कि हम लोग जो अपना डॉक्यूमेंट है एप्लीकेशन में वो कैसे देने वाले हैं, जिसमें आपको तीन ऑप्शन मिलता है जो मैंने स्टार्टिंग में बताया। लेकिन माइनर के केस में गाइस आपको एक ही ऑप्शन मिलेगा जिसमें आपको फिजिकली जाकर के एप्लीकेशन के साथ आपको जो डॉक्यूमेंट है उसको फॉरवर्ड करना पड़ता है। तो आपको स्टार्टिंग में वही ऑप्शन मिलेगा, उसको सेलेक्ट कर लेना होता है। उसको सेलेक्ट करने के बाद गाइज आपको पूरा कंप्लीट फॉर्म को एक बार फिल कर लेना। फिल कर देने के बाद गाइज जब आप पेमेंट करोगे तो पेमेंट करने के बाद क्या होता है कि आपको आपके फॉर्म को डाउनलोड करने का ऑप्शन मिल जाता है। नॉर्मली आप जैसे किसी का भी Pan Card Apply करते हो गाइज अठारह से ऊपर वालों के लिए बिल्कुल वैसा ही कोई चेंजेस यहाँ पे नहीं होता है। बस लास्ट में थोड़ा सा जो चेंजिंग है वो मैं आपको बता देता हूँ कि जो फॉर्म है आपको वहां से डाउनलोड कर लेना है। आप पहले वेबसाइट के ऊपर गए, वेबसाइट के ऊपर जाने के बाद आपने जो डॉक्यूमेंट फिजिकली सबमिट करने का जो ऑप्शन था उसको सेलेक्ट किया। उसके बाद पूरे कंप्लीट फॉर्म को आपने अच्छे तरीके से फिल कर लिया। फिल करने के बाद गाइज आपने फॉर्म का पेमेंट कर दिया। पेमेंट करने के बाद आपने उस फॉर्म का जो पीडीएफ है उसको डाउनलोड कर लिया। लेकिन जब आप पीडीएफ को डाउनलोड करने के पेज पे पहुंचोगे गाइस, तो वहां पे डाउनलोड बटन के ऊपर में आप स्क्रीन पे देख पा रहे होगे, वहां पे एक एड्रेस शो कर रहा होगा जिसमें लिखा हुआ होगा कि आपको ये जो पीडीएफ है इसका प्रिंट आउट निकलवा कर और साथ में जो डॉक्यूमेंट्स है उसको सबमिट कौन से ऑफिस में करना है उस ऑफिस का एड्रेस वहां पे लिखा हुआ होता है गाइस। तो सिंपली आपको क्या करना होता है कि उस पीडीएफ को वहां से डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद उसका प्रिंट आउट ले लेना है। प्रिंट आउट लेने के बाद गाइस जिस भी कैंडिडेट का pan card बना रहे हो उसका जो भी डॉक्यूमेंट आप यूज करने वाले हो वो डॉक्यूमेंट आपको ले लेना है। उसके अलावा उसके जो गार्जियन है या फिर उनके जो पेरेंट्स है जिनका भी आप देना चाहते हो उस बच्चे के साथ में, उनका आपको एक आईडी प्रूफ ले लेना है, जैसे आधार कार्ड वगैरह जो भी आप लेना चाहो, और वो उनका आईडी प्रूफ, इस बच्चे का आईडी प्रूफ और साथ में ये फॉर्म का पीडीएफ जो आपने प्रिंट आउट निकलवाया, ये इन सभी को अटैच करके ऊपर जो एड्रेस आपको जो मिल रहा है, जो दिख रहा है, उस एड्रेस के ऊपर जाकर या तो आपको फिजिकली जाके वहां पे जमा कर देना होता है, फिर आपको बाई पोस्ट या फिर कुरियर के द्वारा आपको वहां पे ये भिजवा देना होता है। और जब भी ये फॉर्म आपका वहां पे ऑफिस में पहुंच जाएगा उसके बाद आपका जो आगे का प्रोसेस है वो स्टार्ट होता है। और जब भी आपका आगे का प्रोसेस स्टार्ट होगा गाइस तो आपके मोबाइल पे मैसेज आ जाएगा, आपके मेल पे भी मैसेज आ जाएगा कि आपका जो फॉर्म का जो प्रोसेस है वो आगे बढ़ चुका है। तो यही कंप्लीट प्रोसेस होता है गाइस। तो इसमें आपने देखा कि यहाँ पे लास्ट स्टेज पे पहुंचने के बाद आपको या तो खुद से जाके फॉर्म जमा करना होगा और या तो फिर आपको कुरियर या फिर पोस्ट ऑफिस के थ्रू आपको वहां पे भिजवाना होगा। आपका जो कंप्लीटली ऑनलाइन का जो बात हमने जो कहा स्टार्टिंग में, वो यहाँ पे बिल्कुल खत्म हो जाता है। कंप्लीटली ऑनलाइन का मतलब होता है कि हमें कहीं पे भी विजिट ना करना पड़े। जैसा कि आप 18 प्लस वालों के लिए करते हो, नॉर्मली आप फॉर्म भरते हो, वहीं पे आप डिजिटली साइन करके अपने डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करके आप pan card के लिए अप्लाई कर देते हो और आपका pan card जो है वो बन के आपके घर पे डिलीवर हो जाता है। तो इसको हम लोग कंप्लीटली ऑनलाइन बोलते हैं गाइस। लेकिन माइनर के केस में आप कंप्लीटली ऑनलाइन तरीके से तो बिल्कुल नहीं बनवा सकते हो, अभी तक तो नहीं बनवा सकते हो, आगे का पता नहीं, मे बी अगर आगे ये अवेलेबल हो गया तो अलग बात है, लेकिन अगर अभी आप बनवाना चाहते हो तो प्रोसेस यही है। अगर आपको कोई दिक्कत आती है गाइस तो मैंने pan card को कैसे अप्लाई करना है इसके ऊपर एक वीडियो बना रखा है। एक्चुअली pan card को नया pan card कैसे अप्लाई करते हैं इसके ऊपर नहीं, pan card में करेक्शन कैसे करते हैं इसके ऊपर है, लेकिन इसमें आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि आप नए pan card के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हो। मैंने इसमें बहुत डिटेल में सब कुछ समझाया हुआ है। उस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आएगा, आप वहां पर जाकर उस वीडियो को जरूर देख लेना, आपको एक आइडिया हो जाएगा कि आपको कैसे अप्लाई करना है। और बाकी लास्ट का जो प्रोसेस है वो तो मैंने आपको समझा ही दिया कि कैसे आपको प्रिंट आउट निकलवाने के बाद उसमें डॉक्यूमेंट्स, फोटोज और जो भी उनके गार्जियन या पेरेंट है उनके डॉक्यूमेंट को कैसे ऐड करके आपको फिजिकली जाके वहां पर जमा करना है या फिर बाई पोस्ट या बाई कुरियर आपको वहां पे सेंड करवाना है। उम्मीद करता हूँ गाइस आपको जानकारी पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना गाइस, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। आज की इस वीडियो में इतना ही गाइस, मिलता हूं फिर से अगली वीडियो में।